आज anshu ka pakwan में मैं लेकर के आई हूँ chikki ki recipe. तो वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप सभी को मेरी रेसिपी अच्छी लगती हो तो मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरी वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। तो मैंने यहाँ पे ले लिया है मूंगफली, रॉ मूंगफली ले लेना है। तो यहाँ पे मैंने कच्चा मूंगफली ले लिया है एक कटोरी और इसे डाल दिया एक पैन में। गैस को कर लेना और मीडियम फ्लेम पे हमें इसे कर लेना है रोस्ट। तो मीडियम टू लो फ्लेम पे हमें इसे रोस्ट कर लेना है। बिल्कुल इस तरह से हमें रोस्ट करना है ताकि ये जो है मूंगफली अच्छे से भुन जाए और इसके छिलके को हमें हटाने में परेशानी ना हो। तो बिल्कुल इस तरह से करिएगा। देखिए अब इस तरह से हाथों में उठा लीजिएगा और चेक कर लीजिएगा ये मूंगफली हमारा रोस्ट हुआ या नहीं। तो चलिए मैं थोड़ा सा और इसे भून लेती हूँ। बिल्कुल इस तरह से भून लीजिएगा। बहुत ही टेस्टी ये रेसिपी बनकर के तैयार होगी। आप मार्केट में खाते होंगे उससे भी ज़्यादा टेस्टी बनेगी फ्रेंड्स। तो वीडियो को ज़रूर लास्ट तक देखिएगा। तो देखिए इस तरह से मैं चेक कर लेती हूँ, ये मूंगफली जो है बीच से जब फटने लगेंगे तो समझ जाइए ये भुन चुके हैं। तो चलिए गैस से अब मैं इसे उतार लेती हूँ। अब हमें इस पर डाल लेना है, कोई भी आप टॉवल ले ले या फिर कोई भी किचन क्लॉथ ले ले, उस पर डाल दीजिए। और जब मूंगफली हल्का सा ठंडा हो जाए तो उसे डाल कर और इस तरह से करके हमें हाथों की सहायता से इसे बिल्कुल प्रेस देते हुए इसे क्रश कर देना, इस तरह से हमें रगड़ देना। बिल्कुल इस तरह से कीजिएगा ताकि इजीली इसके छिलके जो हैं वो हट जाएंगे। तो इस तरह से एक बार ज़रूर बनाइएगा। देखिए बिल्कुल इस तरह से हमें हाथों की सहायता से इसे क्रश कर लेना है। देखिए कितनी अच्छी तरह से इसके छिलके ईजिली हट गए, हमें ज़्यादा मेहनत भी नहीं करना पड़ा। तो चलिए अब इस तरह की हमें ले लेनी है एक छन्नी, जो भी आपके पास हो वो लीजिएगा। इसे डाल करके और इजीली इसके छिलके को आप निकाल लीजिएगा। देखिए आपका घर भी गंदा नहीं होगा और इजीली ये रेसिपी बन भी जाएगी फ्रेंड्स। तो चलिए अब मैं सारे छिलके को निकाल ली हूँ। अब इसे रख देती हूँ इस तरह से। आप हाथों की सहायता से या फिर कोई भी बेलन से लेकर इसे क्रश कर लीजिए। जैसे मार्केट वाले आप चिक्की लेकर आते हैं और वो दो पार्ट्स में होती है, बिल्कुल उस तरह से ये दो पार्ट्स में ये मूंगफली बढ़ जाएगी। तो देखिए इस तरह से मैं इसे हल्का सा क्रश कर दूंगी बेलन की सहायता से। आप किसी भी चीज़ से इसे इस तरह से क्रश कर सकते हैं। तो देखिए अभी मैं आपको दिखाऊंगी ये कितनी अच्छी तरह से हो चुकी है क्रश। देखिए बिल्कुल इस तरह से हमें कर लेना है। तो अब मैंने यहाँ पे एक ले लिया है, मेरे पास मिठाई की ये डब्बे थी तो मैंने इसे रख लिया था। आप चाहे तो यहाँ पे प्लेट या फिर कोई भी पोलोथीन या कोई भी चीज़ आप ले सकते हैं और उसे कर लीजिएगा इस तरह से ग्रीस। तो हमें इस तरह से कर लेना है ग्रीस। तो पहले आप इसे फटाफट से ग्रीस करके और साइड में रख दीजिए। तो मैंने फिर ले लिया है यहाँ पे गुड़। तो गुड़ को मैंने क्रश कर लिया है। गुड़ को इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में आप तोड़ ले या ग्रेटर की सहायता से ग्रेट कर ले। तो जिस कटोरी से मैंने मूंगफली को मेज़र किया था उसी कटोरी से मैं यहाँ पे गुड़ को भी मेज़र कर ली हूँ। अब हमें इसे रख देना है एक पैन पे और गैस को मीडियम टू लो कर दीजिए और एक चम्मच हमें यहाँ पे डाल देना है पानी और इस तरह से हमें कर लेना है गुड़ को डिज़ोल्व। बिल्कुल इस तरह से कर लेना है ताकि ये गुड़ जो है अच्छी तरह से हमारा मेल्ट हो जाए। फ्लेम को बिल्कुल लो रखिएगा, फ्लेम को हाई नहीं कीजिएगा, नहीं तो ये गुड़ जो है वो जल जाएंगे। और इस तरह से हमें मिक्स कर देना है। देखिए मिक्स करते हुए देखिए इसमें जब बबल्स आ जाएं बिल्कुल इस तरह से, तो देख सकते हैं बबल्स जब आ जाएं उसके बाद हमें इसे कर लेना है चेक। तो बिल्कुल इस तरह से एक मैं ठंडा पानी ले ली हूँ एक कटोरी में और उसमें थोड़ा सा आप डाल दीजिए इस तरह से चाशनी गुड़ की और उसे देखिए हाथों की सहायता से इस तरह से चेक कर सकते हैं। तो मैं आपको दो तरीका बताऊंगी चेक करने के, तो ये अभी थोड़ा सा और होगा। तो अब मैं यहाँ पे दूसरा तरीका भी आपको बताऊंगी। देखिए बिल्कुल इस तरह से ये हो जाएगा। और दूसरा तरीका भी बताती हूँ, जैसे आप अपने फिंगर पे इस तरह से ले लीजिए और एक एक तार की इसमें से इस तरह से तार की चाशनी बनती है इस तरह से, बिल्कुल इस तरह से। तो चलिए ये गुड़ की चाशनी हमारी बनकर के तैयार हो चुकी है। अब हम यहाँ पे डाल देंगे मूंगफली। तो मैं यहाँ पे रोस्टेड मूंगफली डाल दी हूँ जो अभी हमने रोस्ट किया है। और यहाँ पे थोड़ा सा रोस्टेड हमारे पास ये तिल है, इसे भी मैं डाल दूँगी। आप चाहे तो ले, नहीं तो फिर सिर्फ और गुड़ की गुड़ की और फिर मूंगफली की ही आप बना सकते हैं। और गैस को कर दीजिएगा बिल्कुल लो। और अब मैं यहाँ पे एक चम्मच घी डाल दी हूँ। घी डालने से शाइनिंग आती है इस चिक्की में और बिल्कुल ये देखने में मार्केट जैसा लगता है और खाने में खस्ता लगता है। तो इस तरह से एक बार ज़रूर बनाइएगा। चलिए अब फटाफट से इसे उतार कर और इस तरह से जो भी आप प्लेट या फिर जो भी चीज़ में आप ग्रीस किए हैं उसमें इस तरह से फटाफट से डाल दीजिएगा। इसे ठंडा नहीं होने दीजिएगा, गर्म गर्म ही हमें डालना है ताकि ये जो है नहीं तो जम जाएगा। अगर आप इसे ठंडा कर देंगे तो ये जम जाएगा और सही से सेट नहीं हो पाएगा। तो हमें गर्म गर्म ही उतार उतारना है और फटाफट से इस तरह से हमें इसे सेट कर लेना है। मैं थोड़ा सा ऊपर से तिल और डाल दी हूँ और गर्म में ही इसके ऊपर से कट का निशान लगा देना है। बिल्कुल इस तरह से निशान लगा देना है ताकि ये पीसेस में हमारे निकल जाए। तो इस तरह से चलिए अब मैं देख लेती हूँ ये ठंडा हो चुका है। जब ये ठंडा हो जाए पूरी तरह से तब हमें इस तरह से कोई भी नाइफ़ या स्पून की सहायता से इस तरह से हमें इसे नीचे से थोड़ा थोड़ा हटा लेना है। बिल्कुल इस तरह से निकल जाएंगे और बहुत ही टेस्टी लगती हैं ये और बिल्कुल टेस्टी ये खस्ता खाने में आपको ये खाने के बाद बहुत ही मज़ा आएगा अगर एक बार इस तरह से आप बनाएंगे। तो फ्रेंड्स बताइएगा कमेंट बॉक्स में आप सभी को मेरी रेसिपी कैसी लगती है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.